हैं लोग दोस्तों वेलकम बैक टो माई चैनल कैसे हैं आप सब उमीद करती हैं कि आप सब भी बहुत अच्छी होंगे दोस्तों मैं इस वीडियो में हैवी बालों के लिए क्लेचर जुड़ा बन हेर स्टाइल लेकर आई हूँ आपके लिए सबसे पहले बालों को अच्छी तरह से कॉम कर लेना है अच्छी तरह से बालों को कॉम करने के बाद हाप पोनीटेल बनानी है यानि की हाप चोटी बनाना है और उसमें कलेचर को अच्छी तरह से टक कर देना है इसके बाद बालों को टू पार्टिशन करेंगे इस तरह से इसके बाद दोस्तों हाप चोटी बनाते वक्त जिन बालों को हमने कलेचर से टक किया था कलेचर से सिक्यूर किया था तो उन बालों को कलेचर के चारो तरफ से एक जूरा हैर स्टाइल करेंगे हम यहां बहुत ही छोटू से जुड़ा बनेगा इस तरह से और इसे एक जुड़ा पेंच से हम सिक्यूर कर देंगे इसके बाद जिन बालो को हमने टू पारिसन किया है उन्हें अच्छे तरह से कॉम कर लेंगे लेफ्ट साइड के बालो को इस तरह से राइट साइड की और से लेके आएंगे घूमा कर और नीचे की और थोड़ा सा ट्विज करेंगे याने कि मोड़ेंगे और मोड़ने के बाद इसे जूड़ा पिन से सिक्योर कर देना है सेम एही प्रोसेस हम राइट साइड भी करेंगे इस तरह से लेफ्ट साइड की और से राउंड लगाएंगे इस तरह से घुमा कर और इसे इन बालो को ट्विस्ट करेंगे त्विस्ट करने के बाद इसे जूड़ा पिन से सिक्योर कर देना है अगर आपके हैबी बाल है तो आप इस तरह से हेरस्टेल कर सकते हैं और यह जल्दी खुलता भी नहीं है और इसके बाद एक दो जूड़ा पिन के हेल्प से आप इसे अच्छी तरह से सिक्योर कर दें अगर आपके बाल लाइट वेट है तो आप जूड़ा पिन को अवाइड कर सकते हैं आपको जूड़ा पिन लगाने की कोई जुरूरत नहीं होगा गर्मियों के सीजन में आप इस तरह के हेरस्टेल कर सकते हैं बाल बिल्कुल ही डिस्टप नहीं करेंगे और बहुत ही इजी तरीके से ये हेरस्टाइल बन जाता है वीडियो हेलफुल रहे तो प्लीज आप कमेंट शक्षन में जुरूर बताईएगा मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में एक न्यू टिटोरियल और एक न्यू वीडियो के साथ तब तक के लिए गुड़ बाई